भारत और बांग्लादेश के बीच दो मैचों की टेस्ट सीरीज की शुरुआत उन्नीस सितंबर से हो रही है। सीरीज के पहले मुकाबले से पहले भारतीय कप्तान Rohit Sharma ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसमें उन्होंने इस सीरीज की अहमियत बताई है। भारतीय कप्तान ने कहा कि हर मैच जरूरी है। इसके अलावा उन्होंने कहा कि यह सीरीज वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के लिहाज से अहम है। Rohit Sharma ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, देश के लिए खेलते हुए हर मैच जरूरी है। यह ऑस्ट्रेलिया सीरीज के लिए ड्रेस रिहर्सल नहीं है। वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप पॉइंट्स लेने हैं। सीरीज को हाई नोट पर शुरू करने की जरूरत है। इसके अलावा मिडिल ऑर्डर को लेकर बात करते हुए रोहित ने केएल राहुल का खुल के सपोर्ट किया और कहा, कुछ चीजें बिल्कुल साफ हैं। जब हम प्लेइंग इलेवन का चुनाव करते हैं तो पिछले कुछ सालों का योगदान देखते हैं कि किसने ज्यादा योगदान दिया है। हम चर्चा करते हैं किसी एक खिलाड़ी के बारे में हमें क्या सही लगता है। रोहित ने राहुल को लेकर कहा कि हमें पता है कि वो क्या कर सकते हैं और हम सभी जानते हैं केएल राहुल ने साउथ अफ्रीका के खिलाफ शानदार शतक लगाया था। इसके बाद हैदराबाद में इंग्लैंड के खिलाफ उन्होंने अस्सी से ज्यादा रनों की पारी खेली। हालांकि दुर्भाग्य की बात है कि इसके बाद वो चोटिल हो गए और खेल नहीं पाए। Rohit Sharma ने साफ कहा कि उन्हें कोई कारण नहीं दिखता कि राहुल टेस्ट क्यों नहीं खेल सकते, यानी ये इस बात की ओर संकेत है कि पहले टेस्ट मैच की प्लेइंग इलेवन में केएल राहुल का होना तय है और सरफराज को पहले टेस्ट मैच में बेंच पर बैठना होगा। वहीं गेंदबाजों के रोटेशन को लेकर Rohit Sharma ने कहा, हम गेंदबाजों को रोटेट करेंगे, हम इस बात को दिमाग में रखेंगे। आप चाहते हैं कि आपका बेस्ट खिलाड़ी हर मैच खेले, लेकिन यह हमेशा नहीं हो सकता। साथ ही रोहित ने बुमराह को लेकर भी कहा कि हमने इंग्लैंड सीरीज में बुमराह को आराम देकर सिराज को मैच खिलाया था। वहीं चार से छह हफ्तों के बाद हो रही वापसी को लेकर Rohit Sharma ने कहा, जब आप छह से आठ महीने के लिए फॉर्मेट नहीं खेलते, यह पहली बार नहीं है कि जब हमने चार से छह हफ्ते तक cricket नहीं खेला, पहले भी ऐसा हुआ है। इसलिए चेन्नई में हमारा कैंप था। यह मुश्किल है, लेकिन लड़कों ने इसे अच्छी तरह से मैनेज किया है। बाकी जिन लड़कों ने ज्यादा टेस्ट cricket नहीं खेला उन्होंने दुलीप ट्रॉफी खेली। तैयारी के मामले में हम तैयार हैं। भारतीय कप्तान ने युवा खिलाड़ियों के बारे में बात करते हुए कहा, हमें जायसवाल, सरफराज खान और ध्रुव जुरेल को आगे के लिए तैयार करना है। जायसवाल ने मुश्किल हालातों में अच्छा खेला, जब जब मौके मिले जायसवाल ने रन बनाए। सरफराज ने बेखौफ खेला, वैसे ही ध्रुव जुरेल ने भी किया है। अब Rohit Sharma की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस पर आपका क्या मानना है, इसके बारे में अपनी राय हमें आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। और अगर आपको वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और स्पोर्ट्स जुड़ी तमाम अपडेट्स और खबरों को जानने के लिए सब्सक्राइब करिएगा हमारे channel sports live A B P live को।